Hello friend, very good morning to all of you. तो आज के सेशन में हम Jupiter planet के बारे में जानेंगे और इस पे जो इम्पोर्टेंट मिशन भेजा गया है उसके बारे में जानेंगे, ठीक है। और इसको बिल्कुल हम सरल लैंग्वेज में करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। तो देखिए, सबसे पहले क्या हम Jupiter planet के विषय में जान लेते हैं, इसका थोड़ा सा स्केच कर लेते हैं। ये हमारा Jupiter planet है, इसको हम सूर्य के रिस्पेक्ट में देख लें। तो सूर्य और Jupiter planet के बीच में जो डिस्टेंस है उसको देख लें। तो देखिए, ये तो सूर्य से काफ़ी दूरी पे है, यानी कि फाइव पॉइंट, इनके बीच की दूरी 5.2 एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट है। ये 2 है, 5.2 एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, ठीक है। उसको यदि जो हम क्या उसमें देखें अगर डिस्ट किलोमीटर में, तो ये 778 मिलियन किलोमीटर है, 778 मिलियन किलोमीटर, ठीक है। तो ये तो रहा आपका फर्स्ट फैक्ट। ये इम्पोर्टेंट है क्योंकि इसको, ये डिस्टेंस पे बहुत सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं, ठीक है। जैसे इसका रिवोल्यूशन सूर्य के कक्षक में, ठीक है, और फिर यहाँ पे जो एटमॉस्फेयर है, ये सारी चीज़ें डिस्टेंस सूर्य से दूरी बढ़ने के रिस्पेक्ट में क्या मैटर करती हैं। तो चलिए हम इसमें जो एग्ज़ाम रिलेवेंटेड पॉइंट है उनको देख लेते हैं। तो इसमें हम फर्स्ट पॉइंट देख लें, इसकी साइज। तो इसकी साइज में अगर हम बात करें तो ये जो है जुपिटर जो है वो पृथ्वी से 1300 गुना बड़ा है, यानी कि इसकी जो साइज है पृथ्वी की कंपैरिजन में 1300 गुना बड़ी है। मतलब कि एक जुपिटर में 1300 पृथ्वी समा सकते हैं, ठीक है। ये तो हो गई साइज। इसमें अब एक चीज़ और देख लें, दूसरा पॉइंट। दूसरे पॉइंट में हम ऐड करते हैं क्या, दूसरे पॉइंट में हम ऐड कर लेते हैं डे और नाइट की जो फिनोमिना होती है उसको जान लेते हैं। तो यहाँ पे एक दिन, एक दिन कितने घंटे के बराबर होती है, 10 घंटे के, ठीक है। तो यहाँ का एक दिन 10 घंटे के बराबर होता है, जबकि पृथ्वी पे 24 घंटे में एक दिन होता है, ठीक है। तो इससे क्या पता चलता है, इससे ये पता चलता है कि इसका जो अपने अक्ष पे रोटेशन है वो काफ़ी तेज़ी से होता है, ठीक है। और काफ़ी तेज़ी से होने की वजह से इसके वातावरण में एक तूफान हमेशा बना रहता है, ठीक है। तो ये आप जान लें, इसके एटमॉस्फेयर में हमेशा एक तूफान, मतलब एक रिंग मतलब बना हुआ दिखाई देता है, ठीक है। अब इसमें देखिए नेक्स्ट पॉइंट हम देख लें, थर्ड पॉइंट। तो थर्ड पॉइंट में हम क्या, यहाँ पे जो ईयर होता है, वन ईयर कितने दिनों का होता है वो देख लें। तो दिनों में तो हम नहीं देख सकते क्योंकि काफ़ी दिन हो जाएंगे। वैसे हम इसको देख लेते हैं पृथ्वी पे कितने साल के बराबर होता है यहाँ का एक साल। तो यहाँ का एक साल पृथ्वी के 12 साल के बराबर होता है, ठीक है, 12 साल के बराबर होता है पृथ्वी का 12 साल, यानी यहाँ पे एक साल, ठीक है। ये हो गया आपका थर्ड पॉइंट। अब यहाँ पे आप फोर्थ पॉइंट ऐड कर लें।
फोर्थ पॉइंट में इसका मून हम देख लेते हैं। यहाँ पे जो मून्स हैं, देखिए अभी हाल ही में मतलब ये डिस्कवर हुआ है। पहले यहाँ पे sixty seven sixty seven moons count किए गए थे, लेकिन ये हाल ही के न्यूज़ में था कि ये अब सेवेंटी नाइन मून्स हो गया, ठीक है। अब इसकी संख्या सेवेंटी नाइन हो गई है, यानी कि अब जुपिटर के पास सेवेंटी नाइन मून्स हैं, मतलब कि सेवेंटी नाइन मून्स डिस्कवर हो चुके हैं जुपिटर के पास। चलिए अब इसमें एक पॉइंट और ऐड कर लें, तो इसमें हम फिफ्थ पॉइंट पे बात करते हैं। फिफ्थ पॉइंट में हम देख लेते हैं, ये कॉन्सेप्ट है। अभी चलिए इसका एटमॉस्फेयर देख लेते हैं, उसके बाद इसके एटमॉस्फेयर में क्या है वो जान लें आप। इसके एटमॉस्फेयर में हाइड्रोजन और हीलियम है। कौन-कौन गैसेज हैं? हाइड्रोजन प्लस हीलियम, ठीक है। तो इसके एटमॉस्फेयर, ये जो इसका एटमॉस्फेयर है जो वो बवंडर चलता है, स्टॉर्म बोल रहे हैं, जुपिटर के स्टॉर्म में अधिक मात्रा में क्या है? हाइड्रोजन और हीलियम, ठीक है। अब इसमें नेक्स्ट पॉइंट हम ऐड कर लें, तो नेक्स्ट पॉइंट में हम देखेंगे, देखिए ये पॉइंट्स एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, ठीक है। तो आप इनको चाहें तो नोट डाउन कर लें। और जो मैं नेक्स्ट पॉइंट बोलने जा रहा हूँ ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो एक है moons, moon seventy nine moons, और उसी में कुछ गैलीलियन मून्स हैं। अब गैलीलियन मून्स क्या हैं? तो गैलीलियन मून्स में देखिए 1610 ईस्वी में, इसको हम पहले लिख लें गैलीलियन मून्स। अब इसके बाद इसकी स्टोरी सुन लीजिए। 1610 ईस्वी में क्या हुआ था कि एक गैलीलियन नाम का व्यक्ति ने, गैलीलियो गैलीली आपने नाम सुना होगा, उन्होंने एक टेलीस्कोप डिस्कवर किया था प्लस ट्वेंटी पावर की। कितनी की? प्लस ट्वेंटी पावर की एक टेलीस्कोप इन्होंने बनाया था। प्लस ट्वेंटी डायप्टर बोलते हैं ना, तो आप प्लस ट्वेंटी पावर आप लिख लें। तो इन्होंने क्या एक टेलीस्कोप बनाया था जिसकी सहायता से इन्होंने चार मून डिस्कवर किए थे। किसके? जुपिटर के। चलिए उन चारों मूनों को, चारों मून्स को देख लेते हैं, क्योंकि वो एग्जाम में डायरेक्टली पूछ लेता है। तो उसमें फर्स्ट है जिसका नाम है लो, ठीक है, और जो सेकंड है उसका नाम है यूरोपा। ये तो काफ़ी फेमस है, कई बार एग्जामों में पूछ चुका है। यूरोपा को याद रखें। वैसे तो इम्पोर्टेंट तो चारों हैं, लेकिन यूरोपा और गैनीमीड जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए जो गैनीमीड है ये जो सोलर सिस्टम है उसका सबसे बड़ा मून आप बोल सकते हैं। जो अपना सोलर सिस्टम है उसका अभी तक का खोजा गया सबसे बड़ा मून है, ठीक है। मून बोले तो नेचुरल सैटेलाइट, ठीक है। और इसमें देख लीजिए जो फोर्थ है वो है आपका, इसका नाम है कैलिस्टा, कैलिस्टो बोल लें, क्या? कैलिस्टो। फोर्थ इसमें है कैलिस्टो।
ठीक है, तो ये हो गए आपके चार मून। ठीक है, तो ये रहा इसके विषय में ब्रीफ इंट्रोडक्शन। अब हम इसके मिशन के विषय में जानेंगे। ठीक है, तो चलिए हम इसके मिशन के विषय में जानते हैं। तो इसको हम मिटा देते हैं। चलिए हम अब इसके मिशन के विषय में जानते हैं। सबसे पहले क्या कि हम इसका कलर चेंज कर लें और थोड़ा सा इसको स्केच कर लें। ये रहा अपना जुपिटर। अब सूर्य के रिस्पेक्ट में देखने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि अब हम लोग इसको कर चुके हैं। <clears throat> इसमें फर्स्ट मिशन यदि देखें हम तो वॉयेजर फर्स्ट था, ठीक है, जिसको भेजा गया था कब, 1979 में एक मिशन भेजा गया था Voyager first. Hold a minute, pen चल नहीं रहा। हाँ, वॉयेजर फर्स्ट था फर्स्ट मिशन। देखिए ये भेजा कब गया था, ये इम्पोर्टेंट है, 1979 में। वॉयेजर फर्स्ट कब भेजा गया था, 1979 में। ठीक है, और इसने क्या डिस्कवर किया था, मान लीजिए इसका कुछ रिजल्ट होगा ना, तो इसने इसके अराउंड फेंट यहाँ पे फेंट रिंग डिस्कवर किया था। मतलब कि इसके चारों तरफ एक रिंग सर्किल की तरह कुछ है, मतलब वही जो आंधी तूफान है यहाँ पे चलती है, वही क्या एक रिंग के रूप में कन्वर्ट है। तो इसने डिस्कवर किया था क्या, फेंट रिंग सिस्टम। वैसे देखिए तो जितने भी आपके वो, ए, आप जैकोबियन प्लेनेट हैं, जैसे जो फोर्थ प्लेनेट के बाद हैं, यानी मार्स के बाद जितने भी हैं, उनके पास रिंग सिस्टम है ही। ठीक है, तो ये है फेंट रिंग सिस्टम, इसने डेवलप किया था, सॉरी डिस्कवर किया था। अब इसमें नेक्स्ट इसने इसका क्या रहा, तो इसमें एक चीज़ इसने बताया कि इसमें क्या, इसमें चार, ठीक है, इसके पास चार रिंग सिस्टम है। ठीक है, फोर, आप फोर काउंट कर लें। अब इसके बाद हम देख लेते हैं next most important mission second. तो सेकेंड में हम देखेंगे क्या, सेकेंड में अभी मतलब काफ़ी इंपॉर्टेंट देखिए जूनो मिशन, जो यूपीएससी मेंस ऑप्शनल एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि जूनो मिशन का क्या उद्देश्य था। ठीक है, तो देखिए ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो सेकेंड हम देख लेते हैं जूनो मिशन। जूनो मिशन तो इसको किस लिए भेजा गया था वो भी जान लेते हैं, कब भेजा गया था, कैसे भेजा गया था वो भी देख लेते हैं। देखिए जूनो मिशन 2011 में भेजा गया था। जूनो मिशन 2011 में भेजा गया था और ये कब पहुंचा वहाँ पे, ये पहुंचा वहाँ पे 2016 में।
ठीक है। ये 2011 में भेजा गया, 2016 में वहाँ पे पहुँचा, यानी कि लैंड किया, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखें इसने क्या, मतलब इसका उद्देश्य क्या था उसको जान लेते हैं। ये गया था वहाँ पे जो ग्रेविटी होता है, ग्रेविटी उसको मेजर करने के उद्देश्य से गया था। जी फॉर ग्रेविटी, चलिए लिख लेते हैं। ग्रेविटी वहाँ पे ग्रेविटी फील्ड जो है उसको मेजर करने के लिए। इसमें दूसरा काम इसका क्या था, जो वहाँ की मैग्नेटिक स्फेरिक फील्ड है, जैसे अपनी अर्थ की मैग्नेटिक स्फेरिक फील्ड है वैसे ही इसकी जो मैग्नेटिक स्फेरिक फील्ड है उसको डिस्कवर करने के लिए, ठीक है। तो सेकेंड क्या है, मैग्नेटिक मैग्नेटिक स्फेयर बोल लें तो मैग्नेटिक स्फेरिक फील्ड का डिस्कवर करने गया था, मैग्नेटिक स्फेयर आप बोल लें। अब इसमें एक पॉइंट और देख लें क्या, इसमें थर्ड इसका उद्देश्य क्या था, जो पोलर मैग्नेटोस्फेयर होता है, जो नॉर्थ पोल और साउथ पोल, उसका जो नेचर होता है वो क्या होता है, उसके विषय में भी ये गया था सर्च करने के लिए। तो पोलर मैग्नेटोस्फेयर, पोलर मैग्नेटोस्फेयर की स्थिति को चेक करने के लिए भी गया था। ये पेन चल नहीं रहा है, M A G N E T O magneto S P H E R E sphere, ठीक है। तो ये तो रहा इस पे जो दो इम्पोर्टेंट मिशन भेजे गए। देखिए यहाँ पे इसके जो मून्स हैं उस पे काफ़ी सैटेलाइट भेजे जा चुके हैं, ठीक है, लेकिन इसके रिस्पेक्ट में ये दो काफ़ी इम्पोर्टेंट था तो मैंने इसे रखा आपके सामने जो एग्ज़ाम रिलेवेंट है। चलिए अब हम इसके कंक्लूजन पे पहुँचते हैं, ठीक है। तो कंक्लूजन में हम देखेंगे यहाँ पे लाइफ के विषय में। चलिए ठीक है, हम मान लीजिए ये हमारा क्या है, जुपिटर है। अब देखिए डायरेक्टली इसमें कंक्लूजन में अगर देखें तो डायरेक्टली इस पे लाइफ का कोई पॉसिबिलिटी नहीं है। जिस प्रकार का यहाँ पे क्लाइमेट है उस हिसाब से यहाँ पे लाइफ का बिल्कुल कोई एग्जिस्टेंस नहीं है, ठीक है। तो एल फॉर लाइफ मीन्स कोई अस्तित्व नहीं है। अब इसके जो मून्स हैं, इसके आर्बिट्स में जो मून्स हैं, ठीक है, अब देखिए इनके ऐसा डिस्कवर किया, मतलब ऐसा डिस्कवर पता चला है कई सारे मिशन के थ्रू कि इनके जो मून्स हैं ना, तो उनके क्या, उनकी जो ज़मीन है उसके अंदर जो है मतलब ओशियंस पाए जाने की संभावना है, ठीक है। तो मून्स के, तो इस तरह से देखिए जब वहाँ पे ओशियन पाया जाएगा उनके मतलब अ, किसी मून्स के गहराइयों में, मतलब जैसे पृथ्वी के गहराइयों में आपका अ, जो लेयर्स वगैरह हैं, तो उसी तरह से वहाँ पे मून्स के भीतर क्या कि वहाँ पे ओशियंस सी वगैरह पाया जाता है, ना कि उसके लैंड पे, लैंड सरफेस पे नहीं, उनके भीतर। तो इसलिए मून्स पे क्या है, मून, उसके मून्स पे लाइफ का पॉसिबिलिटी है, ठीक है। तो ये रहा टोटल मून्स के, जुपिटर के विषय में। उम्मीद करता हूँ सारी पॉइंट्स अच्छे से समझ में आई होंगी, ठीक है। धन्यवाद। और अब आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी स्टार्ट होती है, ठीक है। बाय।